खबर को सामबी से जापर सौराई गाउं में डेंगो बुखार से 15 दिनों के अंदर करीमन 8 लोगों की मौते हो चुकी हैं गाउं में बुखार से सैक्लों लोग बिवार हैं ग्राविलू ने हजारों लोगों के बुखार से बीमार होने का दावा किया है, कुछ घर पर इलाज करा रहे हैं, कई लोग अस्पताल में भरती हैं, गाउं में जगे जगे गंदगी का अमबार लगा हुआ है, सडकों में भरे नाली के गंदे पानी से भी लोग काफी परिसा हैं, बीमारी फैनने से गाउं के कई लोग अपना गाउं छोड़कर रिष्तेदारों के यहां चले गए हैं, स्वास्त विभाग की टीम इलाज के नाम पर सिर्फ खाना फूर्ती करते हुए नजर आ रही है, सापसफाई भी नहीं होने से गाउं में बीमारी फैनने की असंक का जताई यारी है, गाउं में अभी तक फागिंग चिड़काव भी नहीं कराया गया, कोई मदद ना मिलने से ग्रामिलों में काफी नाराज की देखने को मिल लए है, पूरा मामला सिराथु तैसिल के सवराई बुजूर्ग गाउं का बताया जा रहा है, हमारे गाउं में बुखार, रहसमाई, बुखार, डेंगू, मलेरिया से लोग, हजारों लोग इस समय मावजूदा हालत पर पीडित हुए हैं, और कम से कम 20 से ज़्यादा मौते हो चुकी है, 15-20 दिन की अंतराल में, किस वज़र से मौत हुए है, मौत यही बुखार, डेंगू, डाइरिया, यही सब चीज पहला, ज्यादा तर डेंगू, लोग बताते हैं, ज्यादा तर डेंगू हुआ है, कोई आई है स्वास्ति विभाग से, स्वास्ति विभाग से, अभी तक तो कोई डाक्टर की टीम नहीं आए, वाडबाय वगरा, या गाउं में जो आसा बहुए है, यही लो चुका है कि यहां तक लोग भर्ती बहुत हैं, और कुजली कितने के तो जान भी गमा गई, किने लोग बीमार हों गाउं में आप, गाउं के हज्यारों लोगों के बात करिया, आपके घर में कितने लोग हमारे घर में तो 3-4 लोग ही, उधी पड़े हैं, क्या समस्या है सभ जाम भी आरे गुंता है। कॉसांबी से सनीराच वर्माक रिपोर्ट टीवी वन एंडिया नियूज